आपके खुशियों के पलों में मिठास बढ़ने आई हूं लेकर सूजी का हल्वा वीडियो को आखिर तक देखें लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें इसके लिए हम लेंगे ड्राइब फूर्स एक कटोरी चीनी एक कटोरी देशी घी और एक कटोरी सूजी अब हम मीडियम फ्लेम में घी गरम करेंगे गरम घी में ड्राइब फूर्स करारा होने के लिए डालेंगे किश्मिश बाद में फ्राइब करें क्योंकि किश्मिश जल्दी जल जाती है हम ड्राइब फूर्स को पलेट में निकाल लेंगे अब फ्लेम को लोग कर दें और इसमें एक कटोरी सूजी डालें धीरे धीरे कट्ची से हिलाएं नहीं तो सूजी जल जाएगी पैन में 3 कटोरी पानी लें और इसमें केसर डालें लेकिन ये उप्शनल है जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, सूजी ने घी छोड़ गया है और अब हम इसमें पानी डालेंगे याद रखेगा पानी अराम से और धान से ही डालें साथ साथ कड़्ची से हिलाते रहें, नहीं तो छीटे आपर भी आ सकते हैं अब दो-तिन मिनट के लिए इसे धकते हैं, धक्तन को ध्यान से उठाएं, अब इसमें चीनी डालें और धीरे-धीरे इसे हिलाते रहें गाड़ा होने पर इसमें ड्राइब फूर्स डालें लीजिए जटपट तयार बच्चों से बड़ो तक का फेवरेट सूजी का हल्वा बनकर तयार है इसकी खुश्बू से पूरी तिचन महग रही है जितने अच्छे से सारे आइटम मिक्स होंगे उतना ही दानेदर बनेगा सूजी का हल्वा इसका टेक्शर स्क्रीन पर आपको नज़र आई रहा होगा और लास्ट में मैंने गार्णिश के लिए यहां कोकुनेट लिया है ममता और प्यार से बरेश चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें